हेलो फ्रेंड श्वागत है आप सब का मेरे चैनल पे एक बार फिर्षे और आज हम बनाएंगे गाजर की खीर बहुत ही आसान तरीके से तो चलिए देख लेते हैं फटा फट से गाजर की खीर की रेशिपी कैसे बनाना है इसे तो खीर बनाने के लिए मैंने रख दिया है दू के और अब मैं इसे काटनी हूँ बारीक बारीक तो अब हमारा गाजर भी लगवग कट चुका है तो गाजर काटने के बाद हम इसे पीस लेंगे ग्राइंडर के जार में तो अब मैं ले ली हूँ जार को अब मैं इसमें डाल दूंगी गाजर को और गाजर के साथ ही पढ़ लेता है फिर स्वाद अच्छा नहीं आता है और यह है नारियल के कुछ टुकड़े सुखा नारियल है थोड़े सा काजू थोड़े बादाम और इन सब को मैं साथ ही में पिस लूँगी गाजर के ताकि खीर हमारी गाड़ी-गाड़ी सी बने और टेस्ट भी थोड़ा बढ़ जब तक से दूद में उबालना आ जाए तब तक तो देखिए चलाते चलाते इसे हम उबाल लेंगे अच्छे से जो मिक्सर के जार में थोड़ा सा लगा रा गया तक आजरू से भी मैं निकाल के डाल दे रही हूं और फिर मैं चलाओंगी इसे उबाल आने तक सर्काइब तो अब हमारी खीर पक चुकी है अच्चे से और अब हम MICHसमें डालेंगे चीनी और चीनी मैं अपने हिसाब से डाल रही हूं छोटी कटोरी शेक कटोरी आप अपने स्वाथ के हिसाब से जितना चीनी पऽंद करते हैं उतना डालें और बस चीनी डालने के बाद भी हमें इसे चला लेना है और लगभग 5 मिनट और पकने देना है बढ़िया से ताकि चीनी भी मिल जाए खीर में बढ़िया से तो जब हमारी खीर पक गई है एकदम अच्छे से तब मैं इसमें डाल रही हूँ किस्मिस को पहले मैं नहीं डाली इसलिए ताकि दूठ फट न जाए तो जब चीनी और गाजर सब मिक्स हो गया अच्छे से खीर बन के तयार हो गई है उसके बाद मैं किस्मिस को डाल रही हू किसमिश डालने के बाद भी खीर को पकाना है कम से कम पांच मिनट ठाकि किसमिश भी अच्छे से पक जाए और बस तो देखिए हमारी खीर तैयार हो चुकी है और उमीद है आप लोगों को मेरी खीर की रेसिपी पसंद आई होगी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और खीर को थोड़ी दिर ठंडा होने दीजिए उसके बाद खाईए देखिए ठंडा होने के बाद कीर हमारी कितनी अच्छी लग रही है और खाने में देखने से ज्यादा स्वादिश लग रही थी तो मिलती हूं अगले वीडियो में बाई बाई